नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे ध्वनि प्रदूषण के प्रभाव। जैसे कि प्रश्न है, ध्वनि प्रदूषण के प्रभाव लिखिए। उत्तर है, ध्वनि प्रदूषण के प्रभाव निम्नलिखित हैं। पहला प्रभाव है, लगातार शोर में रहने के कारण मनुष्य की श्रवण शक्ति घट जाती है और बहरापन पैदा होने लगता है। लगातार शोर में रहने के कारण मनुष्य की श्रवण शक्ति अर्थात सुनने की शक्ति घट जाती है और बहरापन पैदा होने लगता है। दूसरा प्रभाव है, ध्वनि प्रदूषण के कारण सिरदर्द, थकान, अनिद्रा आदि रोग होते हैं। ध्वनि प्रदूषण के कारण सिरदर्द, थकान, अनिद्रा आदि रोग होते हैं। तीसरा प्रभाव है, अधिक शोर के कारण मस्तिष्क का तनाव बढ़ता है और व्यक्ति का स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। अधिक शोर के कारण मस्तिष्क का तनाव बढ़ता है और व्यक्ति का स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। चौथा प्रभाव है, शोर के कारण हृदय की धड़कन और रक्त दबाव बढ़ता है। शोर के कारण हृदय की धड़कन और रक्त दबाव बढ़ता है। पांचवा प्रभाव है, अधिक शोर के कारण एड्रीनल हार्मोन का स्राव अधिक होता है। अधिक शोर के कारण एड्रीनल हार्मोन का स्राव अधिक होता है।
छठवां प्रभाव है, शोर में लगातार रहने पर बुढ़ापा जल्दी आता है। शोर में लगातार रहने पर बुढ़ापा जल्दी आता है। तो हे गाइज, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।